क्यों मनाई जाती है नाग पंचमी, जानिए इससे जुड़ी पौराणिक कथा। श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को नागों की पूजा के संदर्भ में एक कथा है, जिसमें नागों की पूजा का उल्लेख मिलता है। हिंदू पंचांग के अनुसार हर वर्ष श्रावण माह के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि पर नाग देवता को समर्पित नाग पंचमी का त्योहार मनाया जाता है। नाग पंचमी पर हिंदू शास्त्रों में वर्णित सभी तरह के नागों और विशेषकर भगवान शिव के गले में सुशोभित नाग देवता की विशेष रूप से पूजा की जाती है। श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को नागों की पूजा के संदर्भ में एक कथा है, जिसमें नागों की पूजा के कारण का उल्लेख मिलता है। वेद और पुराणों में नागों का उद्गम महर्षि कश्यप और उनकी पत्नी कद्रू से माना जाता है। नागों का मूल स्थान पाताल लोक है। पौराणिक कथा। भविष्य पुराण की कथा के अनुसार एक बार देवताओं और असुरों ने समुद्र मंथन से चौदह रत्नों में उच्चे श्रवा नामक अश्वरत्न प्राप्त किया था। यह अश्व अत्यंत श्वेत वर्ण का था। उसे देखकर नागमाता कद्रू तथा विमाता विनता दोनों में अश्व के रंग के संबंध में वाद विवाद हुआ। कद्रू ने कहा कि अश्व के केश श्यामवर्ण के हैं। यदि उनका कथन असत्य सिद्ध हो जाए तो वह विनता की दासी बन जाएंगी, अन्यथा विनता उनकी दासी बनेगी। कद्रू ने अपने पुत्र नागों को बाल के समान सूक्ष्म बनाकर अश्व के शरीर चिपक जाने का निर्देश दिया, किंतु नागों ने अपनी असमर्थता प्रकट की। इस पर क्रोधित होकर कद्रू ने नागों को श्राप दिया कि पांडवों के वंश में राजा जन्मेजय जब सर्पसत्र करेंगे, तब उस यज्ञ में तुम सभी अग्नि में भस्म हो जाओगे। नागमाता के श्राप से भयभीत नागों ने वासुकी के नेतृत्व में ब्रह्मा जी से शाप निवृत्ति का उपाय पूछा। ब्रह्मा जी ने निर्देश दिया कि यायावर वंश में उत्पन्न तपस्वी जरत्कारु तुम्हारे बहनोई होंगे। उनका पुत्र आस्तीक ही तुम्हारी रक्षा करेगा। ब्रह्मा जी के इस वचन को सुनकर नागराज वासुकी आदि अति प्रसन्न होकर उन्हें प्रणाम कर अपने लोक में आ गए। कब और कैसे शुरू हुई नाग पंचमी पर गुड़िया पीटने की परंपरा, जाने इसका नाग पूजा से संबंध। द्वापर युग में अर्जुन के पौत्र और राजा परीक्षित के पुत्र जन्मेजय ने सर्पों से बदला लेने और नाग वंश के विनाश के लिए एक नाग यज्ञ किया, क्योंकि उनके पिता राजा परीक्षित की मृत्यु तक्षक नामक सर्प के काटने से हुई थी। नागों की रक्षा के लिए इस यज्ञ को ऋषि जरत्कारु के पुत्र आस्तिक मुनि ने रोका था।
ब्रह्मा जी ने पंचमी तिथि को नागों को यह वरदान दिया था। इसी तिथि पर आस्तिक मुनि ने नागों का परीक्षण किया था और इनके जलते हुए शरीर पर दूध की धार डालकर इनको शीतलता प्रदान की थी। उसी समय नागों ने आस्तिक मुनि से कहा कि पंचमी को जो भी मेरी पूजा करेगा उसे कभी भी नागदंश का भय नहीं रहेगा। तभी से पंचमी तिथि के दिन नागों की पूजा की जाने लगी। मान्यता है कि यहीं से नाग पंचमी पर्व मनाने की परंपरा प्रचलित हुई। ऐसी मान्यता है कि इसी दिन भगवान श्री कृष्ण ने कालिया नाग का अहंकार तोड़ा था। अतः नाग पंचमी का यह व्रत ऐतिहासिक तथा सांस्कृतिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है। इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक, कमेंट करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।